हेलो और welcome student, स्वागत है आपका मेरे नए channel Karan sir pharma classes में, जहां पर हम बहुत ही सिंपल और इजी वे में फार्मा से रिलेटेड रोचक जानकारियों को जानने की कोशिश करते हैं। और आज का जो ये क्वेश्चन है और काफ़ी ज़्यादा ये क्वेश्चन इंटरव्यूज़ के अंदर पूछा जाता है जब हम फार्मा इंडस्ट्री में इंटरव्यू के लिए जाते हैं, और इसको कई बार लड़के जब इसका आंसर देने के लिए जाते हैं तो काफ़ी कंफ्यूज हो जाते हैं। और क्वेश्चन ये होता है कि डिसोल्यूशन और DRUG RELEASE में क्या डिफरेंस है। जी हाँ, कई बार लड़के जो होते हैं वो जब डिसोल्यूशन को समझाने के लिए जाते हैं तो वहाँ पर DRUG RELEASE वर्ड यूज़ कर लेते हैं कि डिसोल्यूशन का मतलब होता है धीरे धीरे मीडियम के अंदर ड्रग का रिलीज़ होना। तो ये बिल्कुल गलत है। मैं आपको क्लियर करता हूँ कि डिसोल्यूशन वर्ड आपको कहाँ यूज़ करना है और DRUG RELEASE वर्ड आपको कहाँ पर यूज़ करना है। तो सबसे पहले हम लेते हैं DRUG RELEASE वर्ड। देखिए, DRUG RELEASE वर्ड वहाँ पर यूज़ किया जाता है जहाँ पर हम उन फॉर्मुलेशंस को यूज़ करते हैं जो कि हम बॉडी के ऊपर मतलब ट्रॉपिकली अप्लाई करते हैं, जैसे ऑइंटमेंट हो गया, लिनीमेंट हो गया, क्रीम हो गई, कोल्ड क्रीम हो गई, सपोजिटोरीज हो गई। ये वो फॉर्मुलेशन है जिनको हम बॉडी के ऊपर अप्लाई करते हैं। तो यहाँ पर जब ड्रग डिसॉल्व होती है या हमारे बॉडी के अंदर जब ड्रग रिएक्शन करना मतलब एक्शन करना स्टार्ट करती है तो वहाँ पर ड्रग जो होती है वो धीरे धीरे रिलीज़ होती है। तो DRUG RELEASE टर्म जो होती है वो उन फॉर्मुलेशंस के लिए यूज़ होती है जो हमको बॉडी के ऊपर अप्लाई करने होते हैं, ट्रॉपिकली अप्लाई करने होते हैं। ठीक है, बॉडी के आप किसी भी पार्ट में आप अप्लाई करें। बट अगर बात की जाए डिसोल्यूशन टर्म की, तो डिसोल्यूशन टर्म उन फॉर्मुलेशंस के लिए यूज़ होती है जो कि हम मुंह में खाते हैं, जैसे टैबलेट हो गई, कैप्सूल हो गई। और डिसोल्यूशन टर्म वहाँ यूज़ की जाती है कि जहाँ पर जो हमारी ड्रग है, जैसे हमारा कैप्सूल है, टैबलेट है, वो हम हम जब उसको मुंह में मुंह से लेते हैं तो वो सीधा जाके हमारे स्टमक में जाता है और वहाँ पर वो मीडियम के साथ रिएक्ट करके डिसॉल्व होता है। तो बेसिकली डिसोल्यूशन वर्ड हमको वहाँ यूज़ करना होता है जहाँ पर हमारी जो ड्रग होती है वो किसी मीडियम के कॉन्टैक्ट में आती है और फिर वहाँ पर वो डिसॉल्व हो जाती है। तो आप समझ गए कि आपको DRUG RELEASE वर्ड कहाँ यूज़ करना है, जहाँ पर हम ड्रग को ट्रॉपिकली अप्लाई कर रहे हैं, मतलब बॉडी के ऊपर अप्लाई कर रहे हैं। और डिसोल्यूशन वर्ड आपको वहाँ यूज़ करना है जिन फॉर्मुलेशंस को हम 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 अपने मुंह से लेते हैं, मुंह से खाते हैं, तो ऐसे फॉर्मुलेशन के लिए आपको डिसोल्यूशन वर्ड यूज़ करना है। तो मैं आशा करता हूँ कि आपको DRUG RELEASE टर्म और डिसोल्यूशन टर्म बहुत ईजी और सिंपल वे में समझ में आ गई होगी और बहुत ईजी वे में मैंने कोशिश करी है आपको समझाने की। इसी टाइप की रोचक जानकारी जानने के लिए जो फार्मा से जुड़ी हुई है और आपको इंटरव्यू में ये जानकारियाँ काफ़ी काम भी आएंगी और आपके नॉलेज को भी काफ़ी आगे बढ़ाएंगी। तो यहीं पे ये वीडियो कंप्लीट करता हूँ। मेरे नए चैनल को ज़रूर फॉलो करिएगा। वीडियो देखने के लिए thank you very much. आपके उज्जवल भविष्य की कामना करता हूँ और यूं ही बने रहिए मेरे साथ।